साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel JM SHASTRI birla पर। साथियों, जैसा कि आपको पता है, Haryana staff selection commission द्वारा हरियाणा में टीजीटी यानी ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स के पदों के लिए भर्ती निकाली गई थी, जिसके फार्म 23 फरवरी से शुरू हो चुके हैं और 15 मार्च 2023 उसकी लास्ट डेट है। उम्मीद है कि आपने फार्म भर दिए होंगे या भरने के लिए आप अपने प्रमाण पत्र वगैरह तैयार कर रहे होंगे। HSSC ने पॉइंट नंबर 20 में कुछ ऐसे कारण दिए हैं जिनके कारण हमारा application form रद्द हो सकता है, इसलिए उनको भी एक बार ध्यान से देख लें। पहला पॉइंट है more than one application form for a particular category, यानी एक कैटेगरी के लिए एक ही फार्म भरना है, ज़्यादा फार्म नहीं भरने। Application is incomplete and not online, application या अधूरी है या फिर ऑनलाइन नहीं है, यानी केवल ऑनलाइन मोड से ही फार्म भरे जाएंगे। थर्ड नंबर है full fee if if not deposited in the manner prescribed, जो तरीका बताया गया है उसके अनुसार ही फुल फी पे करनी है, यदि डिपॉजिट नहीं हुई तो भी हमारा फार्म रद्द हो सकता है। No qualification of Hindi Sanskrit as prescribed in advertisement, advertisement में सबसे पहले यही बात लिखी हुई है, Hindi Sanskrit as one of the subject in matriculation और हायर, यानी हमारा दसवीं या प्लस टू कक्षा में हिंदी या संस्कृत में से एक सब्जेक्ट मस्ट है, कंपलसरी है। आगे पॉइंट नंबर पाँच है applicant does not possess the requisite academic qualification on cut off date. जो कट ऑफ डेट फार्म की है उस समय तक यदि योग्यता पूरी नहीं है, शर्तें पूरी नहीं करता तो भी फार्म रिजेक्ट हो जाएगा। पॉइंट नंबर छः, applicant does not indicate visible identification mark in appropriate column of the application form, यानी जो उचित कॉलम है application form में उसमें अपने शरीर का कोई भी एक चिन्ह भरें जो कि सही विजिबल हो। पॉइंट नंबर सात, candidate is under age oblique over age on the cut off date closing date, यानी कि कट ऑफ डेट के समय आयु भी हमारी पूरी होनी चाहिए, ना कम हो ना ज़्यादा हो। पॉइंट नंबर आठ है variation in data of online application form and in original documents, यानी कि इसमें वेरिएशन है, भिन्नता है application form में और ओरिजिनल में। If detected at any stage, यदि किसी भी स्टेज पर अलग पाया जाता है डाटा तो भी एप्लीकेशन रद्द हो सकती है। पॉइंट नंबर नौ है lack of essential qualification as prescribed in advertisement, यानी कि एडवर्टाइजमेंट में जो ज़रूरी ज़रूरी योग्यताएं हैं यदि उनकी लैक है, कमी है, तो भी हमारा फार्म रिजेक्ट हो जाएगा। इसलिए साथियों, इन नौ पॉइंटों को ध्यान में रखकर ही अपना आवेदन फार्म भरें। वीडियो अच्छी लगे तो साथियों के साथ शेयर करें, एक लाइक भी दें, कमेंट भी करें। Thank you. एडवर्टाइजमेंट का संपूर्ण notification आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं।